शीमा दोम रेमेडी इसमें आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे सेलरी अकॉंट से जुड़े कुछ नियम जो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है अब वो नियम क्या-क्या है आरबी आई के वह हम आपको बताने जा रहे हैं आरबी आई के मुताबिक अगर किसी बैंक में किसी ग्राहक दूसरा सेविंग अकॉंट मिलता है तो ऐसी इती में उससे 30 दिनों के बीतर उस खाते को बंद करना होता है एक बैंक में किसी वैक्ति का एक सेविंग अकॉंट और एक परेंट अकॉंट हो सकते हैं लेकिन सेविंग्स अकाउंट का इनियम जोईन्ट अकाउंट के ग्राहक उपर लागू नहीं होता है अगर पैन कार्ड नहीं है तो इस लिए में फॉर्म नंबर साथ बरना होगा जिसमें यह लिखना जोरी होता है कि आपके पास पैन कार्ड नहीं है बैंक अपने हर गराहको एक यूनिक आईडी देता है सिस्टम में पैन कार्ड नंबर डालते हैं पता चल जाता है किस पैन का बैंक ही कि किसी और ब्रांच में खाता है या नहीं उसके बाद अगर आपके मल्टीपल अकाउंट हैं तो RBI के नीमों के इतर देखें तो भी विविन बैंकों में अकाउंट रखना किसी सिर्दर्द से कम नहीं है मल्टीपल बैंक अकाउंट होनी के वज़े से हर अकाउंट पर सालाना मैंटेरिन फीस और सर्विस चार्ज लगते हैं इसका लगा स्टेट बैंक के अधिक सरकारी बैंक में मिनिम्मम बैलेंस को जरूरी कर दिया गया है प्राइवेट बैंक पहले से ही इसके लिए मोटी रखम वसूलत है इसके अतरिक आपको सबकी यूजर आइडियो और पासवड भी याद रखने पड़ते हैं एटीम के पिन भी रखने होते हैं साथ ही अगर आपका भी डेविट कार्ट हो जाता है या अकाउंट पासवड भूल जाते हैं तो फिर रिकावरी में मतलब ऐसा है कि एक हैड़ेक से कमनी होता है अभी ज़ब सेल्दी अकाउंट करते हो तो कहीं ने कहीं आपको भी एक ही अगर अकाउंट आप में टेर्न करते हो तो वो हमेशा जादा बेटर होता है तो धन्यवाद आप हमारे चैनल में सब्स्ट्राइब करें और अपने कमेंड दीचिए धन्यवाद